Hello everyone, welcome back to my channel Priyanshi Gautam. आज मैंने ये वाला मेकअप लुक क्रिएट किया है और आज का मेकअप लुक है वैलेंटाइन स्पेशल मेकअप लुक। और आप अपनी वेलेंटाइंस डे वाले दिन ये वाला मेकअप ज़रूर करके देखिएगा। बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से मैं मैंने ये nude pink makeup look create किया है। सो आप अगर इस तरीके से मेकअप करना चाहते हो, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा मेकअप करना चाहते हो, because Valentine's day वाले दिन बहुत ही सिंपल सा मेकअप रखते हैं, बहुत ज़्यादा रेड हाईलाइट होके मेकअप नहीं अच्छा लगता है। सो सिंपल सा मेकअप मैंने क्रिएट किया है। सो, अगर आपको पसंद आए सो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज़, ये है मेरा विदाउट मेकअप फेस। सो अब चलते हैं मेकअप करने के लिए। सो, सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे जॉय का मॉइस्चराइज़र क्रीम। आपके पास कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम हो अब आप लगा सकते हो, लेकिन आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र लगाने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है, किसी भी फेस वॉश से या फिर क्लींजर से अच्छे तरीके से इसको क्लीन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद ही आप अपने फेस पे कोई भी क्रीम यानी मॉइस्चराइज़र लगाएं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है हुडा ब्यूटी का ये प्राइमर। गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मेरा फेवरेट है ये वाला प्राइमर। ये आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है एंड आप जितने भी ओपन पोर्स हैं उनको अच्छे तरीके से मिनिमाइज़ करता है एंड हमारा फेस जो रहता है मेकअप के लिए बिल्कुल रेडी हो जाता है ये प्राइमर लगाने के बाद में। सो, आपको प्राइमर मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके फेस के लिए, आपको प्राइमर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, यहाँ पे मैंने लिया है प्लम का ये लिप बाम। आपको अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे विंटर्स में ना लिप्स थोड़े ड्राई हो जाते हैं, सो आपको इस तरीके से मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद ही आप कोई भी लिपस्टिक लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा स्मूथली लग जाती है। उसके बाद मैंने लिया है परफेक्ट रेडियंस लैक्मे का फाउंडेशन और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मेरी स्किन से बिल्कुल मैच है ये। और मैं इसको डॉट डॉट करके अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी एंड स्पंज की हेल्प से इसको अपने फेस पे ड्रैग करके नहीं लगाऊंगी, इसको डैप डैप करके लगाऊंगी। गाइस, आपको ड्रैग नहीं करना, अदरवाइज़ आपका जो फाउंडेशन है वो केकी एंड पैची लगेगा। सो बहुत ही ज़्यादा खुरदरा सा लगता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। सो आपको इस चीज़ का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, आपको इस तरीके से डैप डैप करके ही आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है और फाउंडेशन को। सो उसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पे हिलारी रोडा का कंसीलर लिया है मैंने और ये हाई कवरेज कंसीलर है और इसका शेड है ज़ीरो वन। और इसको मैं अब जितने भी मेरे हाई पॉइंट्स हैं वहाँ पे मैं इसको अप्लाई कर लूँगी एंड डैप डैप करके स्पंज की हेल्प से इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी पूरे फेस, मतलब पूरे फेस पे आपको अप्लाई नहीं करना है, सॉरी, जहाँ पे हमारे हाई पॉइंट्स रहते हैं वहीं पे आपको अप्लाई करना है, जहाँ हमने लगाया था कंसीलर को। इस तरीके से पूरे फेस पे आपको ड्रैग नहीं करना, अदरवाइज़ जो हमने फाउंडेशन लगाया था वो एक दूसरे में मिक्स एंड मैच हो जाएगा तो कोई फीचर्स नहीं दिखेंगे। सो उसके लिए हमें एक कंसीलर लगाया जाता है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ वी ओ वी का कंसी सॉरी कॉम्पैक्ट और उसको मैं एक ब्रश की हेल्प से इस तरीके से पूरे फेस पे लगा दूँगी क्योंकि जो हमने फाउंडेशन लगाया है और कंसीलर लगाया है तो वो कैकी और पैची नहीं दिखेगा, इसके लिए हमें कॉम्पैक्ट लगाना ज़रूरी रहता है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये कॉन्टोरिंग स्टिक और ये भी मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ। वैसे मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है कॉन्टोरिंग करना, बट मेकअप में आता है तो थोड़ा करके मैं आपको दिखा दे रही हूँ। सो आप स्किप करना चाहते हो तो उसको कर सकते हो, बट ये क्या होता है, जितने भी हमारे फीचर्स हैं यानी मेकअप करने के बाद हमें अपने फीचर्स को दिखाना होता है, सो उसके लिए ये कॉन्टोरिंग की जाती है। सो आप इसको इस तरीके से कर सकते हो, अपने फोरहेड भी आप पे भी आपको करना होता है इस तरीके से। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया सेवन सीज़ का आई शेडो पैलेट और ये मैंने पहले अप्लाई कर लिया था because मेरा फ़ोन का जो कैमरा था ऑफ हो गया था, सो मुझे पता ही नहीं चला, सो मैंने अप्लाई कर लिया था। उसके बाद मैंने वैसे लिया है ये, इसका शेड मैंने पिंक लिया है। सो आपको पूरी आईलिड पे इसको अप्लाई कर लेना है इस तरीके से एक ब्रश की हेल्प से। मैंने आईलिड पे पूरा पिंक अप्लाई किया है, कोई और मैंने कलर नहीं लिया because बहुत ही ज़्यादा नेचुरल सा मेकअप मैं रखना चाहती हूँ, बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं रखना चाहती। सो यहाँ पे मैंने एक हाइलाइटर लिया है और अपने आईलिड पे इसको इस तरीके से फिंगर की हेल्प से इस तरीके इसको थोड़ा सा लगा दिया है, तो थोड़ा सा न्यूड जैसा दिख रहा है। बहुत ज़्यादा मैंने इसको नहीं किया आइज़ को। सो आप इस तरीके से करना चाहते हो तो कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था ये मेकअप लुक करने के बाद में। सो, जो मैंने पिंक कलर लिया था अपनी आई बेस के लिए, उसी को मैं अपनी अंडर एरिया में लगा ले रही हूँ इसको। इसको लगाने के बाद ना थोड़ी सी आइज़ ना बोल्ड दिखती हैं, तो सुंदर दिखती हैं इसको लगाने के बाद में। तो अंडर आई एरिया में आप इसको इस तरीके से लगा सकते हो ब्रश की हेल्प से। उसके बाद मैंने लिया है लैक्मे का आईलाइनर। लिक्विड आईलाइनर लगाना मैं पसंद करती हूँ। वैसे मुझे पेंसिल वाला भी लगा लेती हूँ, पहले मुझे नहीं आता था बट अब बट अभी मैं थोड़ा थोड़ा सीख गई हूँ इसको लगाना। सो इसको मैं लगा रही हूँ। और विंग वाला मैं यहाँ पे नहीं लगाने वाली, मैंने नॉर्मल जहाँ आइज़ है वहीं तक मैंने इसको रखा है। सो आप इस तरीके से लगा सकते हो। उसके बाद मैंने वही लैक्मे का मस्कारा लिया है और अपनी आईलिड पे मैं यहाँ पे फॉल्सीज नहीं लगाने वाली हूँ। मैंने अभी जैसे बोला आपको नेचुरल ही मैं इसको रखने वाली हूँ। सो मैं लैक्मे का जो है मस्कारा ही लगा लूँगी, मैं यहाँ पे फॉल्सीज नहीं लगाने वाली हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ लगा रही हूँ लैक्मे का काजल, because बिना काजल के ना थोड़ी आइज़ अजीब सी लगती हैं, मतलब अधूरा अधूरा सा लगता है। सो मैं काजल लगा रही हूँ और उसको ब्रश की हेल्प से हल्का सा ना स्मच कर दूँगी तो आइज़ का लुक ना अच्छा लगेगा। तो आप इस तरीके से कर सकते हो, थोड़ी बोल्ड जैसी दिखती है ना आइज़ तो अच्छा लगता है।
उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा हाइलाइटर ले रही हूँ और अपने आईब्रो के नीचे लगा रही हूँ और अपने यहाँ पे इनर कॉर्नर पे यानी आई के आसपास यहाँ अप्लाई कर रही हूँ इसको, तो आईज़ अच्छी लगती हैं इसको लगाने के बाद में। उसके बाद मैं यहाँ पे लिया है वही पिंक ब्लश, बहुत ही ज़्यादा मुझे मतलब मेरा फेवरेट ही है ये पिंक कलर, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। सो मैंने पिंक ही ब्लश लिया है। सो मैंने चीक पे लगा लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है हाइलाइटर और हाइलाइटर को मैं अपनी bridge of the nose and cheeks पे इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी। और फोरहेड पे हल्का सा जहाँ मेरा हाई पॉइंट रहता है वहाँ पे आपको अप्लाई कर लेना है। लिप्स के ऊपर भी आपको अप्लाई करना है। एंड ये वाली न्यूड लिप सॉरी लिपस्टिक है और कलर लाइफ की है ये और बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और इस ये मैंने ऑनलाइन नहीं परचेज़ की है, ऑफलाइन है। और ये वाली लिपस्टिक मुझे मेरी सिस्टर इन लॉ ने मुझे दी है, सो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। लास्ट में मैंने लगाया है फिटमी का मेकअप फिक्सर, सो ऑलमोस्ट मेरा मेकअप डन है। सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल लुक और मैं बिल्कुल रेडी हूँ वेलेंटाइंस डे के लिए। एंड आप इस तरीके से मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा न्यूड मेकअप लुक है, न्यूड पिंक मेकअप लुक है, इसको आप इजीली कर सकते हो। So guys that's it for today's video. I hope आपको मेरे ये वाला मेकअप लुक पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो सो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में और मुझे कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा।